हेई गाईज आनन्द हेयर और आज हम अंबोक्स करने वाले हैं Realme X3 Super Zoom जो की एक flagship लेवल का फोन है और काफी अच्छा competitor है अपनी मार्केट में तो इसके बोक्स के पीछे हमें देखने को मिल जाता है और यह काफी अच्छा smartphone है तो चले ही से करते हैं उसी के साथ में अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है इससे मुझे काफी motivation मिलती है तो बोक्स खोलते हैं हमें TPU case देखने को मिलता है और उसी के साथ में user manual उसी के साथ म बारे में बात करूँ तो 4200 mAh की बैटरी देखने को मिल जाती है तो चले गाइस रखते हैं से साइड में और यह है हमारा Realme X3 Super Doom तो चले करते हैं से बूट उससे पहले मैं आपको इसकी कवरिंग हटा के बता देता हूं यह फोन कैसा दिखता है तो चले कर लेते हैं से अनक करें से स्क्रीन साइस के बारे में 6.6 इंचीस की स्क्रीन को मिलती है जो कि 399 PPI की स्क्रİन है उसे की साथ IPS LCD डीसप्ले पैनल देखने को मिलता है और इसमें हमें 120 Hz का support भी देखने को मिलता है और इसकी dust sensitivity देखेंगे PUBG on करके कि कैसी रहती है तो guys और बात करें इसकी physical overview की बरे में तो नीचे की तरफ हमें देखने को मिल जाते है speaker grill उसी के साथ में हमें देखने को मिल जाते है charging port side के बारे में बात करूब तो हमें देखने को मिल जाते है volume, rockers, buttons और उसी के साथ में हमें देखने को मिल जाते है हमें अपना power button और मैं आपको बता देना चाहते हूं guys की power button पे हमें fingerprint देखने को मिलता है साइड में हमें प्लास्टिक finish देखने को मिलते हैं जो की काफी अच्य मैट finish दी गई है उपर की तरफ आप देख पा रहे होंगे कि noise cancellation माइक हमें देखने को मिलता है और साइड में हमें देखने को मिलता है sim ejector tray तो चुली गैज यसे कर लेते हैं boot up और पीछे से मैं ये इसका IMI नमबर निकाल लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ इसकी first look जो कि काफी अच्छी shiny look देखने को मिलती है तो guys ये है हमारा Realme X3 Super Zoom जो कि तो guys देख पा रहे होंगे इसमें काफी सारे shades हमें देखने को मिलते हैं और personally मुझे काफी अच्छा look लगा इसका और इसका look Realme X50T से काफी मिलता जूलता है और guys Realme के सारे points की look same देखने को मिल जाते हैं नीचे की तिरफ हमें Realme branding देखने को मिलते हैं उसी के साथ में हमें कुछ triangle shapes के हमें देखने को मिल जाते हैं तो पीछे हमें 4 camera's देखने को मिलते हैं में camera 64 megapixel का उसी के साथ में ultra wide lens 8 megapixel का और हमें देखने को मिल जाता है इसमें 8 megapixel का टेली photo lens उसी के साथ में हमें देखने को मिल जाते है 2 megapixel का macro जो कि हमें समझ नहीं आता कि 2 megapixel का macro इस flagship phone में क्या कर रहे हैं यह थी इसके back camera की कुछ specifications उसके साथ में इसकी first look आप देख पा रहे होंगे यही है realme X super zoom जो की एक काफी अच्छा premium phone realme की तरफ से देखने को मिलता है और इसका package यही है complete तो इसके processor के बारे में बात कर लेता हूं हमें इसमें देखने को मिल जाता है snapdragon का 855 plus processor जो की एक काफी अच्छा processor है और साथ में काफी premium range के phones में देखने को मिलता है तो चलिए करते हैं इसे boot up और कर लेता हूं मैं इस setup उसी के साथ में आपको दिखाता हूं इसकी first look complete सा package तो भाई इसके N22 score भी मैं आपको दिखा दूँगा उससे पहले कि इसकी चीन देख सकते हैं आप काफी अच्छी खासी चीन है इसमें जो की 40,000 के phone में मेरे ख्याल से justified नहीं है तो गाईज देख सकते हैं यही है Realme का एक X3 Super Zoom जो की एक काफी अच्छा flagship phone है और काफी की devastus चीन देखने को मिलेगा तो गैज इसके launch event के बारे में बात कर ले तो हम ही सिद्धने को मिल सकते है 26 को जो कि Indienne में चल्द की launch होने जा रहा है तो इसका fingerprint के बारे में बात कर लेते हैं तो देख पा रहे होंगे इसका काफी responsive fingerprint है touch करते ही बिलकुल जलसी से खुल जाता ह उसे के साथ मैं इसके face unlock के बारे में बात कर लूँ तो मैं आपको दिखा देता हूं इसका face unlock भी काफी responsive है तो guys आप देख सकते हैं मेरे face सामने आते ही पड़ी जल्दी खुल जाता है ये तो चलिए guys ये इसकी कुछ specific questions है उसके साथ मैं N2-2 score मैं आपको इसका दिखा लेकिन इसके पहले ही मैं बता दूँ कि N2-2 run किया था तो इसमें 5 lakh के करीब score आया था मैं इसमें एक बार और run करके दिखा दूँआ जिससे कि आपको भी बता चल जाए तो guys इसके weight के बारे में बात करूँ तो 206 grams की weight देखने को मिल जाती है जो कि काफी ठीक phone है मेरे हिसा बैटरी टेस्ट भी हम जल्दी ही लेकि आएंगे आपके लिए जिससे कि आपको पता लगे कि ये phone क्या कमाल कर सकता है तो guys इसमें main features के बारे में बात करो तो 64 megapixel 855 plus और साथ में इसके front में 32 plus 8 megapixel देखने को मिलता है तो इसका touch काफी responsive है आप देख पा रहे होंगे को की तरफ से भी हमें 120 Hz की display देखने को मिलती है उसी की तरह है इसका same response है तो चलिए guys इसका Android दिखा देता हूं तो इसमें हमें देखने को मिल जाता है 5,5,360,100 का score चोकि ये काफी अच्छा score है flagship phone के लिए तो चलिए guys ओन कर लेते हैं PUBG Mobile जिससे कि आपको थोड़ा सा मैं बत इसने को मिल जाती है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही मैं आपको दिखा रहा हूं तो guys मिलता हूं आपको अगली वीडियो में तक तक के लिए जय हिंद वंदे मातरों और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो मि मिलते हैं अगली वीडियो में तिल देन बाई